अब रुख करते हैं इस वक्त की बड़ी और दुखद खबर की ओर। मेवाड़ की दीदी Kiran Maheshwari अब हमारे बीच में नहीं रही है। भाजपा विधायक Kiran Maheshwari का निधन हो गया। कोरोना के चलते करीब बाईस दिन से वे आई सी यू में भर्ती थी। अट्ठाईस अक्टूबर को कोटा निकाय चुनाव में कोरोना संक्रमित हुई थी। सात नवंबर से गुरुग्राम स्थित मेदांता अस्पताल के आई सी यू में वे भर्ती थी। क्रिटिकल स्टेज से नहीं निकल सकी थी वे बाहर। किडनी खराब होने के बाद वेंटिलेटर पर रहते हुए डायलिसिस भी दिया गया। एयर एम्बुलेंस के जरिए मेदांता अस्पताल में उन्हें शिफ्ट किया गया था। इस वक्त की बड़ी और दुखद खबर हम आपको बता रहे हैं। मेवाड़ की दीदी Kiran Maheshwari अब हमारे बीच में नहीं रही है। भाजपा विधायक Kiran Maheshwari का निधन हो चुका है। कोरोना के चलते करीब बाईस दिन से वे आई सी यू में भर्ती थी। अट्ठाईस अक्टूबर को निकाय चुनाव में चुनाव के दौरान वे कोरोना संक्रमित हुई। सात नवंबर से गुरुग्राम स्थित मेदांता अस्पताल के आई सी यू में वे भर्ती थी। क्रिटिकल स्टेज से वे बाहर नहीं निकल पाई और साथ ही किडनी खराब होने के बाद वेंटिलेटर पर रहते हुए डायलिसिस भी उन्हें दिया गया था। एयर एम्बुलेंस के जरिए मेदांता अस्पताल में उन्हें शिफ्ट किया गया था, लेकिन हालात और तबीयत बिगड़ने से और हालत में कोई सुधार नहीं होने से मेवाड़ की दीदी Kiran Maheshwari का निधन हो गया। इस वक्त की बेहद दुखद खबर हम आपको बता रहे हैं। मेवाड़ की दीदी Kiran Maheshwari अब हमारे बीच में नहीं रही है। राजनीति के तौर पर हमेशा वो सक्रिय रही और विधायक भी वो रही और बहुत बड़ी क्षति यहाँ पर राजनीति को हुई है। वे हमेशा समाज सेवा के लिए, समाज हित के लिए कार्यरत रही और एक नई दिशा और एक दृष्टि उन्होंने दी। कोरोना संक्रमण के कारण दूसरी विधायक हैं जिन्हें हमने खो दिया है। कुछ दिन पहले एक और विधायक की मृत्यु हुई थी, अब ये दूसरी विधायक है प्रदेश की जिन्हें हमने खो दिया है, Kiran Maheshwari जी। मेवाड़ की दीदी इन्हें कहा जाता था। कोरोना संक्रमण के कारण इनका देहांत हुआ। आपको बता दें, Kiran Maheshwari राजनीति में एक बेहद अहम नाम था और कई दिग्गज नेताओं ने, कई कदावर नेताओं ने और साथ ही कई वरिष्ठ नेताओं ने शोक जताया है और Kiran Maheshwari जी के समर्थकों में भी एक शोक की लहर देखी गई है। एक राजनीति में चर्चित और बेहद अहम चेहरा आज हमने खो दिया है। कोरोना के चलते उनकी मौत हुई। आपको बता दें, बाईस दिन से वे आई सी यू में भर्ती थी और अट्ठाईस अक्टूबर को कोटा निकाय चुनाव में कोरोना संक्रमित हुई थी। निकाय चुनाव के दौरान उन्हें कोरोना हुआ और सात नवंबर से गुरुग्राम स्थित मेदांता अस्पताल के आई सी यू में उन्हें भर्ती कराया गया था। क्रिटिकल स्टेज से बाहर नहीं निकल पाई थी वो। लगातार इलाज जारी था, उनका उपचार जारी था, लेकिन फिर भी जो हालत थी वो बद से बदतर होती गई। इलाज जारी रहा लेकिन हालत में कोई सुधार नहीं हो पाया और किडनी खराब होने के बाद वेंटिलेटर पर रहते हुए उन्हें डायलिसिस भी दिया गया और एयर एम्बुलेंस के जरिए स्थिति को देखते हुए मेदांता अस्पताल में भी उन्हें शिफ्ट किया गया, लेकिन हालत में कोई सुधार नहीं हुआ।
इस वक्त की बेहद दुखद खबर, मेवाड़ की दीदी Kiran Maheshwari हमारे बीच में नहीं रही। काबिल लीडर Kiran Maheshwari का सफरनामा की अगर बात की जाए तो उनतीस अक्टूबर उन्नीस सौ इकसठ को उनका जन्म हुआ। चौबीस साल की उम्र से राजनीति में सक्रिय हो गई थी। विहिप की सक्रिय कार्यकर्ता बनकर उन्होंने काम किया। दुर्गा वाहिनी में विभिन्न दायित्व निभाए थे इन्होंने। उदयपुर में भी राजनीति में सक्रिय होकर उन्होंने काम किया। महिला मोर्चा की जिला मंत्री के रूप में उन्होंने काम किया। उन्नीस सौ बानवे में कार सेवा से लेकर उन्नीस सौ तिरानवे की दिल्ली रैली में उन्होंने अपना दमखम दिखाया। उन्नीस सौ चौरानवे में उदयपुर नगर परिषद में उन्होंने पद हासिल किया और महिला सहकारी बैंक की स्थापना की Kiran Maheshwari ने। दो हज़ार में भाजपा महिला मोर्चा की प्रदेशाध्यक्ष वो बनी।